एपी आई भागलपूर दुआरा जवाहर लाल नहरू मेडिकल कॉलेज अस्पताल के नौलखा कोठी परीसर में आज से तीन दिवस्य कॉन्फरेंस शुरू हो गया बापी कॉन यानी बिहार एसोसेशन ओफ फिजिस्यन ओफ इंडिया एभम इजापी कॉन यानी इस्ट जोन एसोसेशन ओफ फिजिस्यन ओफ इंडिया कॉन्फरेंस में देश बिदेश के कई दिगज डॉक्टर से सामिल हुए बहीं अतितियों का स्वागत API के और्गेनाजिंग चेर परसन डॉक्टर डीपी सिन, आयोजन सचीब, डॉक्टर ओबेद अली, डॉक्टर भरत भुसन, डॉक्टर हेम संकर सर्मा, डॉक्टर आरपी जैसवाल और टीम के सदस्यों ने किया, कार्यकरम का सुहरम दीप जला कर क बता दे की तीन दिवस्य सम्मेलन में पदमिसरी, डॉक्टर विजय परकास, पदमिसरी, डॉक्टर अलकादे, स्पांडे, समेत बिहार, समेत पुर्वी जोन के नामी चिकितसक मौजूद रहेंगे, मीडिया परभारी सेजिजा हुसैन ने बताया कि सम्मेलन के जर्ये चिक कितसकों को हैपर्टेंशन, सूगर, हिर्दय रोग, किडिनी एवं, गैस्ट्रो संबंधित अनिये बीमारियों के निदान में आये बदलाओ और चिकितसा के नए सोत के बारे में दिगच डॉक्टरों के दुआरा जानने का अवसर मिलेगा बिहार स्टीट एपिकॉन यानी एससेशेशन ओफिजिशन इंडिया कॉंफरेंश का हम लोग यहां आये हुए है और आज हम लोग के का उद गातन विधिवत तीन बजे हुआ उद्गाटन करने वालों में हमारे प्राचारी है दॉक्टर शोग भगत, सुपरिटेंडेंट दॉक्टर उदेन आरायन सिंग, दॉक्टर बीबी ठाकुर जो भीष्पितामा माने जाते हैं पी आई पिहार के और नाशनल लीडर है हमारे एक्स प्रेजडेंट रहे हैं, लोगों ने मिलकर सबने यहां पर इसका उद्गाटन आज किया, सुबह और उद्गाटन के बाद से कारिक्रम हम लोगा लगातार चला, जो पहला टॉक्ट था, वो डॉक्टर पीएस करमाकर, जो प्रोफेसर आफ मेडिसीन है कलकटा मेडिकल कॉलेज के, उनका टॉक्ट थ चंपता, और जो ताकत लड़ने की चंपता होती है, इम्यून जो लेवल है, इम्यूनिटी इसको बोलते है, वो कैसे घटती बढ़ती है, कैसे उसको बढ़ाया जा सकता है, किस तरह से रिगुलर वाक, अच्छे खाने पीने से और एक्सरसाइज करके उसको हम लोग बढ़ वॉलकैनों के तरह जो अला मुगी की तरह बढ़ती जा रही है, क्योंकि जितने लोगों को भी डाइविटीज होता है, और शहरी चेतरों में लगवा 11-13% लोगों को हिंदुस्तान में डाइविटीज है, ग्रामीन चेतरों में 7-8% के आसपास लोगों को डाइविटीज ह है वो करीब 25 से 30 परसेंट लोगों के बीच में है पूरे जतने एडल्ट पॉपुलेशन है पूरे वर्ड के उनको हम लोग कहते हैं कि इनको ब्लड पिशर है यह दोनों का आंत जो होता है किड्नी पर होता है इसलिए आप समझ सकते हैं कि जब दोनों बीमारियां बढ़ते ज दोनों का समावेश होना चाहिए और कला में दो बात होती है कला में एक तो मूले है जो एकोनॉमी होती है एकोनॉमी को कम से कम उनको खर्च करना है कम पैसे में अच्छा दूसरा उनके हिर्दय तक पहुँच कर बात करिए मरीजों से जो आप भवनात्मक रिलेशन बनाते हैं रिष्टे बनाते हैं तो मरीजों का आप बढ़ता है आपके उपर चर्चाएं हम लोग से चारोत देखेंगे प्रति दिन मैं इस समय आपको सारे विश्यों के बारे बताऊँगा कि उस दिन कितने टॉक हुए इसके अलावा अभी तक साथ स्नात कोतर चातरों ने अपना शोद पत्र प्रस्तुत किया पोस्टर के माधियम से और डायरेक्ट टॉक्स के माधियम से हम लोग अंतिम दिन यानि परसों इन और भी जो लोग प्रिजेंट करेंगे लगवग एक डेड़ सो चातर आये हुए हैं बाहर से जो MD के विव अबर दन हो सके बहुत बहुत धन्यवाद तेलंगाना के नए मुख मंतरी रेवंत रड़ी के द्वारा पिहार के डिने पर जो बियान आया है उस पर राजनीतिक हल चल तेज हो गई है मुख मंतरी रेवंत रड़ी के बियान के बिरोद में आज भागलपूर खलीपावाक चौक पर बीजेपी के कार्यकरताओं ने तेलंगाना के मुख मंतरी का पुतला दहन किया इस दोरान भाजपानेता और कार्यकरताओं ने जम कर नारे बाजी की मौगे पर जिलाध्यक से संतोस उमार बंटी यादब समेत कई कार्यकरता मौजूद थे और यहां जो है केसी राओ जो हारे है उनसे उनके लिए वह सब्द कहा और कहा कि वह पूर्मी समाज से आते हैं और मेगरेट हैं यहां आकर बसे हैं मेरा कई पीडियों से हम लोग तेलंगाना के हैं इस प्रकार से उत्तर दक्षिन में भारत को बाटने का बिहार के डियने क जो गाली देने वाले को बिहार की जंता कभी माप नहीं करती है और जब सपत ग्रण के समय श्रीमान सोनिया गांधी और अप्रियंका गांधी मंच पर विराजमान थी उल्हों ने कभी नहीं कहा कि आपको अपना व्यान वापस लेना चाहिए यह कांग्रेस की मानसिक्ता का गोतक है हमेशा कांग्रेस पाटी भारत को पाटना चाहती है भासा के नाम पर संपरदाय के नाम पर पंध के नाम पर छेत्र के नाम पर पाट कर राज़नित करना चाहते हैं कभी सेना में अलपसंख्यक कितने हैं गिंदी करवाव कभी मन नहीं भरता है अभी चुनाओ चल अशोक गलोट ने कहा कि अमीत साज जो है गुजरात बनाना चाहते हैं गुजरातियों को यहां ना चाहते हैं क्या गुजरात का व्यक्ति भारत का नहीं है कौन से गुजराती लोग थे इसकी मानसीक्ता है हमेशा बाट कर राजनित करने का और यह एंडी गटमंदन का चेहरा है वो सामनें किसी नेता ने को ब्यान में दिया कौप्रत्तिक्रिया ने किये decreased विहार को गाली देthlet I am और जिन्होंने पिहार के डियेने को यहां के कुरमी समाज को गाली दिया है तो मैं बता देना चाहता हूं यह कुरमी समाज है सब भारत कैई र्यासोदों से भारत भारत को लोपुरुस जो है सरदार बल्लवर पटेल ने 56 रियासोतों को एक कर अखंड भारत बनाने का जो काम भारत के अंदर किया और जब दक्षिन से आध्गुरु संक्राचार्ज निकले 56 जो हमारे पत्पंड के साधू संद्ध थे ज्यानी थे उनसे सस्तराथ करकर भारत को एक करने का काम किया और चार पूरी और आट ऐसे अखालाओं को बना कर और ऐसी वेश्ताब बनाई कि दक्षिन का जो संग्राचार उत्तर का होगा उत्तर वाला दक्षिन होगा पूरे भारत को कशमिर से कन्या कुमारी पूरे भारत को एक करने का काम किया है उसको जबाब आने वाले समय में निलेगा और बिहार में पूरे भारत वर्ष में आक्रोज और एंडी कट मंदन इसी पाटवारे के राजवित में स्वहा हो जाएगी उसको कोई रोकने वाला ने पार्ते जन्ता पार्टी भागलपूर में सारे पार्ते जन्ता पार्टी के करकरता अध्यक जी के द्वारा के नेतृत में हम लोगों ने पुतला दहन किया जो कॉंग्रेस के नेता जिस तरह का बिहार के लोगों के बारे में तिपनी दे रहे हैं ये उनके मानसिक संटुलन के खोने का सबूत देता है, जिनके नेतरुत ही पफू टाइप के है, राहूल गाली जैसे वेक्ती उस कॉंग्रेस की नेतरुत कर रहे हैं, वो खुद बोलते क्या हैं और करते क्या हैं कब क्या बोल देंगे उनको जब संतुलन नहीं टोनके नेता को भी कोई संतुलन और बात करने का बोलने का कोई भी चेजिये का एक वचित नहीं है और उनको तो बिहार लाकर या बिहार जहां भी बिहारी हम लोग हैं उनको कालिक पूतने का काम करेगी उनकी चेहरे पे आने वाले कुछ सब्सक्राइब भागलपूर नाथनगर थाना छेतर अंतरगत गुद्रडी बाजार में मौर्निंग बॉक पर निकले चन्वितरन परनाली के डीलर मोहंमद सोहराब को अस्थानिय बदमास मोहमद चांद ने गोली मार दी गोली डीलर के गाल में लगी वहीं गोली की आवाज सुनकर अस्थानिय लोगों की भीड जमा हो गई जिसके बाद लोगों ने घटना की जानकारी नाथनगर थाना पुलिस को दी सूचना पर पहुंची पुलिस ने परीजनों के मदद से घायल को इलाज के लिए मायागंज अस्पताल में भरती कराया इधर पुलिस ने घटनास्तल से एक खोखा भी बरा मत किया है अस्थानिये लोगों की माने तो इन दिनों बदमास चांद का गुदली बाजार में आतंक पड़ गया है आए दिन दुकानदारों से रंगदारी बसमले को लेकर गोली बारी और मारपीट की घटना को अंजाम दे रहा है वही घटना के बाद करीब एक दर्जन से ज़्यादा दुकानदारों ने दुकान बंद कर अभीलम बदमास की गरफतारी को लेकर बीरो उद जताया जबकि घायल जन्वित्रम परनाली के डीलर मुहमद सुहराप के परीजन मुहमद गुलाम मुस्तुफा ने बताया कि चांद ने 50 हजार की रंगदारी मांगी थी जिसे नहीं देने पर उनके उपर जान लेवा हमला किया गया हटना क्या है क्या हटिया मेरे ससूर जी देखे करते हटिया का तो हटिया में रंगदारी मांगने के करम में मेरे ससूर जी के पास दुकंदार समुदाय के लोग पुछ लोग आये कि भाईया हमारे दुकान से उरंगदारी मांगते हैं उसी में दातने के करम में कल दाता गया था आज इनके साथ सुभा सुभा गोली चला दिया गया गया करने के लिए जा रहा है ते गोली लग गया है इनसे भी रंगदारी मंगा यह क्या करते थे सुराब जी क्या करते थे जन्वितरन का जुकान है इनका इनसे भी रंगदारी मंगें कितने की रंगदारी मंगें पाच लाग का दीमान साथ बच्चा जब जम लेता है तो कई बार बच्चा तुरत नहीं रोता है रोने में देर हो जाता है ऐसे में बच्चा च्छतिक रस्थ हो जाता है और उसके बच्चने की सम्मावना कम हो जाती है और यदि बच्चा तो भविस्व में उसमें बिकलांगता की समस्य आती है जिसे सीपी कहते हैं जिसका कोई माकूल पूरे संसार में कूलिंग थिरेपी का सहरा लिया जाता है जन्म से ठीक 6 घंटा के अंदर यदि उसको कूलिंग थिरेपी दिया जाए तो उसका सीपी की समस्या कम होती है और बचने की भी संभावना बढ़ती है पहली बार बिहार जारकंड में आपके सहर के स्ने नवजासिसु बाल सेवा के अंदर में यह मशीन उपलब्द है कभी भी ऐसी बात हो कि बच्चा रोने में बिलंब हो गया तो आप स्ने नवजासिसु बाल सेवा के अंदर में जरू संपर करें भागलपूर जिलाविदिक सेवा पराधिकार की ओर से 9 दिसंबर को राष्टिय लोग अतालत लगाया जाएगा इसको लेकर सभी तैयारी पूरी कर ली गई है जिलाविदिक सेवा पराधिकार के अध्यक्छ सेव जिलाएवishes तर नियाधिस राजेस नरायन सेवक सचीब सह ऑष नियाधिस उमेज परसाद जिलाधिकारी सुबरत कुमार सेन और सस्पी आधन कुमार ने ज्यादा से ज्यादा लोगों को राष्टिय लोग अदालत में साम उन्होंने बताया कि लोक अदालत में धनबसूली बाद, स्रम बिवाद, बिजली और पानी बिल के मामले, वैवाहिक बिवाद और अनिय दिवानी बाद का भी निस्पादन किया जाएगा। कोड के चीफ जस्टिस भी मौजूद रहेंगे। इसके बाद इसके बाद उनको कहीं जाने की आवसका नहीं है। इसके अतरीक जो है कि मोटर वेहकल एक से समन्दी जो केसे हैं वो भी आके इंसुनिस कंपनी के साथ मेल बैटके यहां पर सुन्धा कर सकते हैं। इसके अतरीक बिजली के समन्दी जो मामले हैं धेर सारे बिजली के के सिस्टिस पेंडिंग हैं वह भी यहां बिजली वाक के लोग रहेंगे। इसके अतरीक जो कुछ राजा से समन्दीत मामले हैं जो प्रसासन के सायोग से अपना आपस में कंपोंड कर सकते हैं। जो रेलवे के मैटर्स हैं वह भी यहां पर देखे जाएंगे। और इसमें 25 बिंच का कथन किया गया है। जिसमें गया 17 बिंच वेहर नेले बागलपूर में कीया गया है। बैंक के जुर्ले से सब्सक्राव मामले हमें यहां पर आके उम्भी समिठा कर सकते हैं। बैंक और पच्छबार में के उसकी खुबसूरती है कि यदि वो उनका कहीं सर्टिफिकेट केस अगर पेंडिंग में पड़ा हुआ हो तो वो सर्टिफिकेट केस का जो कोट फीस होता है वो कोट कोट फीस से मुक्त हो जाएंगे तो उनको दो फायदा है एक तो जो समझाता मे कोट फीस देने से भी बच जाएंगे और तीसरा है कि मामले को मामले का पूरी तरीके से इहां सपाया हो जाएगा तो इस तरीके से जो इस बिहार की इतिहास में यह पहली बार ही हो रहा है कि इस लो कदालत में जो है ओनरेवल चीफ जस्टिस हमारे पतना हाई कोट की ओभी से साथी के पैटर्न इंचीफ है इसके साथ साथ इसके चेर्मेन साथ है जो अच्छे कदारी सरंसर है वो भी इसमें आकि स्रिकत करेंगे आगामी लोकसवा चुनो के पुर्व आम मतदाताओं को एबियम और बीवी पैट की जानकारी देने के लिए भागलपूर अनुमंडल परीसर इस्तित प्रेस कलब में आज मौडल मतदान केंदर खोला गया यहां कोई भी आम मतदाता आकर ना केवल इबियम बीवी पैट के माध्यम से मतदान कर वोटिंग परकिरिया को परत्यक्ष रूप से समझ सकते हैं बलकि इसके तकनीकी पहरियों से भी अभ्यत हो सकते हैं मौके पर निर्वाचन पदाधिकारी ने जानकारी दी की वी बी पैट एक प्रिंटर मसीन है जिसे एबियम के साथ जोडा गया है इसके माध्यम से मतदाता अभिये सुनिश्चित कर सकते हैं कि उनके द्वारा दिया गया मत उसी उमिदबार को गया है जिसके पक्ष में उन करता है यहां लोग आकर के एक उनिट भी लगा हुआ है जिसमें लोग खुद अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के साथ फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस ले सकते हैं बहुत लोगों को जानकारी कह भाव में कैसे इसको संचालीत क्या जाता है नहीं पता रहता है तो यह एक मां एक्सपीरियंस ले सकते हैं तेलंगाना के नए मुख्यमंतरी रेवंत रेड़ी के द्वारा बिहार के टीने पर जो बयान आया है उस पर राजनीती गर्म आ गई है भागलपूर में कॉंग्रेस के परदेश उपाध्यक्ष परवीन सिंकुसवाहा ने कहा कि इस बयान को तो इस तोल्लब कर पेज करना जिएने गहारी सब्द को जो गाली होना है नहीं है चलो चलो चाहिए है दारसम लिए इस बात को समझदे की कोशिजिक्राचीमी दिखाती है अप इसको छानका दे一起 सब सामने आ जाएगा गृराज सिंग क्या करने वाले लोग हैं और कैसे लोग हैं इस पार्टी के लोग कैसे हैं और किस तरह से सब्दों को तोड मरोर कर समाज में वैमनस्ता फैलाते हैं जब महराष्ट में विहारियों को खदेडा जा रहा था उस समय इनके जुवान क्यों तलाबंदी लगी हुए थी उस समय इनके जुवान पर क्यों नहीं जूरेंग रहा था सोचने वाली बात है बिहारी होना अपने आपने गौरब की बात है तो क्या हम अपने आपको दिल्ली से बहतर नहीं बता सकते हैं इसका मतलब यह थोड़ी हुआ कि दिल्ली हमारे सामने तुक्छ है खराब है दिल्ली हमसे खराब है हम दिल्ली वाले से बहतर है हम महरास्ट व जो स्मॉल इडस्ट्री है वो चलता है अब जितना खौमचा वाले दूद वाले जितने लोगों को देखेंगे वह आपको वहां मिलेंगे तो फिर उनकी दिन्चरिया चलती है बिहारियों के भरोसे तो वह हम बिहारी महराश्चे बहतर हैं तो हम महराश्च को खराब थोड़ करना चाहते हैं वह बिहारी सब्द को अफमान मानते हैं और बिहारी होना गौरब की बात नहीं समझते हैं